आज है 29 अप्रैल। आज हम बात करेंगे जितने भी Current Affairs के प्रश्न बनते हैं उनके बारे में, जितने भी फैक्ट्स बनते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और जुड़े रहिए पढ़ाई के सर्वोत्तम स्तर से। बात करते हैं आज के सुविचार की। अगर हारने का डर लगता है तो जीतने की इच्छा कभी मत रखना। अगर हारने का डर लगता है तो जीतने की इच्छा कभी मत रखना। अगर जीवन में कुछ अच्छा करना है तो सबसे पहले लक्ष्य को निर्धारित करें। लक्ष्य निर्धारित करना आपको ज़रूरी है। जीतने के लिए आपका जिद्दी हो, जिद्दी होना भी ज़रूरी है। जीतने के लिए अगर जीत चाहिए आपको तो आपको जिद्दी होना बहुत ज़रूरी है। बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। तो आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय रिजर्व बैंक ने म्यूचुअल फंड्स के लिए कितने रुपए की विशेष नकदी की सहायता की घोषणा की है? तो म्यूचुअल फंड्स के लिए भारतीय रिजर्व ने बैंक ने कितने रुपए दिए हैं, विशेष नकदी की सहायता की घोषणा की है? तो ये इसका आंसर है पचास हज़ार करोड़। पचास हज़ार करोड़ लगभग भारतीय रिजर्व बैंक ने म्यूचुअल फंड्स को दिए हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने म्यूचुअल फंड्स के लिए पचास हज़ार करोड़ रुपए की विशेष नकदी की सहायता की घोषणा की है। ये जो विशेष नकदी होती है उसको बोलते हैं लिक्विडिटी फैसिलिटी। लिक्विडिटी फैसिलिटी इसका उद्देश्य कोविड नाइन्टीन की वजह से पूंजी बाज़ारों में अस्थिरता और म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री पर नकदी का दबाव कम करना होता है। नकदी का दबाव कम करना होता है म्यूचुअल फंड के लिए। ये एक म्यूचुअल फंड के लिए पचास हज़ार करोड़ रुपए की विशेष नकदी सहायता दी है भारतीय रिजर्व बैंक ने। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन आपका, सार्वजनिक क्षेत्र की बिजली कंपनी एनटीपीसी ने हाइड्रोजन ईंधन आधारित बसों के परिचालन की योजना तैयार की है। ये बसें कहाँ से कहाँ तक चलेगी? आपको बताना है ये बसें कहाँ से कहाँ तक चलेगी। तो ये इसका आंसर है दिल्ली से लेह तक। दिल्ली से लेह तक, लेह जम्मू कश्मीर में दिल्ली है, दिल्ली से लेह तक चलेगी। तो सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है एनटीपीसी। एनटीपीसी ने हाइड्रोजन ईंधन सेल से चलने वाली 10 इलेक्ट्रिक बसें और 10 कार खरीदने के लिए वैश्विक स्तर पर रुचि पत्र मंगाया है। इस पहल को पायलट परियोजना के आधार पर दिल्ली और लेह में लागू किया जाएगा। बात करते हैं बिजली कंपनी एनटीपीसी। ये सार्वजनिक क्षेत्र की बिजली कंपनी है। एनटीपीसी का पूरा नाम है national thermal power corporation. National thermal power corporation. NTPC की स्थापना हुई है 7 नवंबर 1975 को। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। एनटीपीसी का मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। तो इसका आंसर आपका बनता है दिल्ली से लेह तक। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन आपका, अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेटर व पूर्व कप्तान सना मीर। सना मीर ने 25 अप्रैल को संन्यास की घोषणा की। ये किस देश की पूर्व क्रिकेटर है? तो आपको बताना है सना मीर अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेटर पूर्व कप्तान रह चुकी है, किस देश की पूर्व कप्तान और महिला क्रिकेटर है? तो इसका राइट आंसर है पाकिस्तान। पाकिस्तान की ये महिला क्रिकेटर है, पूर्व कप्तान, जिन्होंने संन्यास की घोषणा 25 अप्रैल को की है। पाकिस्तान महिला क्रिकेटर व पूर्व कप्तान है सना मीर। 25 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। सना मीर को पाकिस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की महिला क्रिकेट में बेहतरीन ऑफ स्पिनर्स में जाना जाता है। ये ऑफ स्पिनर्स भी है, बॉलिंग भी करते हैं। इन्होंने कुल 226 मैच खेले। इन्होंने अपना पहला वनडे मैच खेला 2005 में। किसके खिलाफ खेला? श्रीलंका के खिलाफ। श्रीलंका के खिलाफ खेला है तो श्रीलंका की राजधानी कोलंबो है। बात करते हैं पाकिस्तान की, क्योंकि ये सना मीर पाकिस्तान से हैं तो पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अलवी, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री है इमरान खान। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में देवानंद कुंवर का निधन हो गया, ये किस राज्य के राज्यपाल रह चुके थे? देवानंद कुंवर किसी राज्य के राज्यपाल रह चुके हैं, पूर्व राज्यपाल है, इनका हाल ही में निधन हुआ है, तो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, आ सकता है देवानंद कुंवर किस राज्य के राज्यपाल रह चुके हैं, तो इसका आंसर है सभी, यानी कि त्रिपुरा, बिहार और पश्चिम बंगाल के ये राज्यपाल रह चुके हैं। पश्चिम बंगाल के ये राज्यपाल थे, अतिरिक्त प्रभार इन्होंने संभाला था, बाकी त्रिपुरा और बिहार के ये राज्यपाल रह चुके हैं। बात करते हैं कब कब ये राज्यपाल रह चुके थे। 2009 से 2013 तक बिहार के राज्यपाल रहे हैं, 2013 से 2014 तक त्रिपुरा के राज्यपाल रहे हैं और 2009 से 2010 तक पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार भी इन्होंने संभाला है। उस समय ये बिहार के भी राज्यपाल रहे हैं और पश्चिम बंगाल के अतिरिक्त प्रभाव प्रभार की दृष्टि से भी ये राज्यपाल रह चुके हैं। अब हमने तीन राज्यों की बात की है, त्रिपुरा, बिहार और पश्चिम बंगाल। अब बात करते हैं सबसे पहले बिहार की, तो बिहार की राजधानी है पटना, मुख्यमंत्री है नीतीश कुमार, राज्यपाल है फागू चौहान, फागू चौहान। लोकसभा की सीटें हैं 40, जिले आते हैं 38। बात करते हैं पश्चिम बंगाल की, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़, पश्चिम बंगाल में लोकसभा की सीटें हैं 42 और पश्चिम बंगाल में कुल जिले हैं 23। बात करें त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला, त्रिपुरा के मुख्यमंत्री है विप्लव कुमार देव, त्रिपुरा के राज्यपाल रमेश बेस, त्रिपुरा में लोकसभा की सीटें हैं 2 सीटें हैं, त्रिपुरा में कुल जिले हैं 8। ये थे तीन राज्य, आपको इन तीन राज्यों के बारे में याद रखना है, राजधानी, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, लोकसभा की सीटें और जिले। कल मैंने वीडियो में, पिछली वीडियो में मैंने 8 देशों के बारे में बताया था, आपने उम्मीद करता हूँ 8 देशों की राजधानी और मुद्रा याद की होगी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन आपका, किस राज्य सरकार ने दवाओं की होम डिलीवरी देने के लिए धन्वंतरी योजना शुरू की है? क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है, धन्वंतरी योजना का संबंध किस राज्य से है? तो होम डिलीवरी देने के लिए धन्वंतरी योजना का शुभारंभ किया है, किस राज्य सरकार ने किया है? तो इसका आंसर है असम। असम ने शुरू किया है। कोरोना के चलते इस योजना के तहत स्थानीय रूप से अनुपलब्ध जो दवाएं होती है उनको घर पर ही मरीजों तक पहुंचाई जाएगी। किस योजना के तहत? धन्वंतरी योजना के तहत। धन्वंतरी योजना का संबंध असम से है। तो बात करें असम की, तो असम की राजधानी दिसपुर, असम के मुख्यमंत्री है सर्बानंद सोनोवाल, असम के राज्यपाल है जगदीश मुखी, असम में लोकसभा की कुल सीटें हैं चौदह। असम में कुल जिले आते हैं तैंतीस। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है आपका, कोविड फार्मा ऐप का संबंध किस राज्य से है? कोविड फार्मा ऐप का संबंध किस राज्य से आपको बताना है। तो इसका संबंध है आंध्र प्रदेश से। इस ऐप से राज्य में मेडिकल की दुकानों से खा खांसी, सर्दी, जुकाम और बुखार की दवा खरीदने वाले लोगों पर नज़र रखी जाएगी। कौन से ऐप से? कोविड फार्मा ऐप से। फार्मा के नाम से आपको मालूम है, फार्मा मतलब मेडिकल। इसका संबंध आंध्र प्रदेश से है, तो आंध्र प्रदेश की बात करते हैं। आंध्र प्रदेश की राजधानी है अमरावती। वास्तविक वास्तविक राजधानी अमरावती है और कानूनी राजधानी है हैदराबाद। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री है वाई एस जगन मोहन रेड्डी। आंध्र प्रदेश के राज्यपाल है प्रेजेंट टाइम में विश्व भूषण हरिचंदन। आंध्र प्रदेश में लोकसभा की कुल सीटें हैं पच्चीस। आंध्र प्रदेश में कुल जिले आते हैं तेरह। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन आपका, हाल ही में नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड ने देहगी पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य, वन्यजीव अभ्यारण्य की बात कर रहे हैं हम, देहगी पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य के एक हिस्से में कोयला खनन की सिफारिश की है। यह देहगी पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में, आपको बताना है। देहगी पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य हाल ही में चर्चा में रहे। क्यों चर्चा में रहे? क्योंकि इसके एक हिस्से में कोयला खनन की सिफारिश की है नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड ने। तो ये वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में आपको बताना है, तो ये है असम में। बात करें असम की, तो इससे पहले मैंने असम की बात की थी, दोबारा बात कर लेते हैं। असम की राजधानी है दिसपुर। असम के मुख्यमंत्री है सर्बानंद सोनोवाल। असम के राज्यपाल है जगदीश मुखी। असम में कुल जिले आते हैं तैंतीस। तैंतीस जिलों वाला एक राज्य है राज, राजस्थान। राजस्थान में भी तैंतीस जिले हैं, असम में भी तैंतीस जिले हैं। असम में कुल लोकसभा की सीटें हैं सत्रह। असम में लोकसभा की सीटें आते हैं चौदह, सॉरी। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आपका, हाल ही में प्रसिद्ध हस्ती बदरुद्दीन शेख का कोरोना की वजह से निधन हो गया, ये किस क्षेत्र से संबंधित है? आपको बताना ये किस क्षेत्र से संबंधित है। बदरुद्दीन शेख, तो ये संबंधित है राजनीति से। राजनीति से संबंधित है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता थे, पार्षद भी रह चुके हैं, वर्तमान समय में पार्षद थे। बदरुद्दीन शेख का कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हुआ। चर्चा में क्यों है? क्योंकि ये कोरोना की वजह से इनका निधन हुआ है। अड़सठ वर्ष की इनकी उम्र थी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है आपका, किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना शुरू की है? जीवन शक्ति योजना शुरू की है। जीवन शक्ति योजना का संबंध किस राज्य से है आपको बताना है। तो इसका आंसर है मध्य प्रदेश। इसका संबंध है मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश ने शुरू की है तो मध्य प्रदेश की बात करते हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान। मध्य प्रदेश के वर्तमान समय में राज्यपाल है लालजी टंडन। वर्तमान समय में लोकसभा की सीटें हैं उनतीस। वर्तमान समय में मध्य प्रदेश में कुल जिले हैं पचपन। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस राज्य के, किस राज्य में कोविड नाइन्टीन रोगियों की सेवा के लिए कर्मी बोट रोबोट तैनात किया गया है? यानी रोबोट बनाए गए थे, कर्मी बोट इनका नाम रखा गया है। किस राज्य में कोविड नाइन्टीन रोगियों की सेवा के लिए इनको तैनात किया गया है? तो इसका राइट आंसर है केरल।
केरल के अंदर कर्मी बोट रोबोट तैनात किए गए हैं कोविड नाइन्टीन रोगियों की सेवा के लिए। तो बात करें केरल की, केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल के मुख्यमंत्री है पी विजयन। केरल के राज्यपाल है पी सदाशिवम। केरल में लोकसभा की सीटें हैं बीस। केरल में कुल जिले आते हैं चौदह। दोस्तों, अपने अब तक अप्रैल में लगभग दिवसों की बात की थी, तो अब इस वीडियो में मैं आपको रिवाइज़ करवा देता हूँ अप्रैल के दिवस। बात करते हैं एक अप्रैल को। एक अप्रैल को उत्कल दिवस मनाया जाता है, ओडिशा दिवस। बात करें पाँच अप्रैल की, तो पाँच अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है। छः अप्रैल अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। सात अप्रैल विश्व स्वास्थ्य दिवस, विश्व स्वास्थ्य दिवस। दस अप्रैल विश्व होम्योपैथी दिवस। चौदह अप्रैल को भीमराव अंबेडकर की जयंती मनाई गई। पंद्रह अप्रैल हिमाचल दिवस, दो दिवस बनाए जाते हैं पंद्रह अप्रैल को, हिमाचल दिवस और विश्व कला दिवस यानी वर्ल्ड आर्ट डे, इसके बारे में हमने बात की थी। अठारह अप्रैल विश्व विरासत दिवस यानी वर्ल्ड हेरिटेज डे। इक्कीस अप्रैल की बात करें तो सिविल सेवा दिवस यानी कि सिविल सर्विसेज डेज। तेईस अप्रैल की बात करें तो वर्ल्ड बुक्स डेज। चौबीस अप्रैल की बात करें तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। बात करें पच्चीस अप्रैल की तो विश्व मलेरिया दिवस। ये पच्चीस अप्रैल तक दिवस हमने बात की है अब तक। पूरे अप्रैल की वीडियो भी मैंने डाल रखी है, आप वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो के अंदर पूरे दिवसों की हमने बात की है, याद कर सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। वीडियो अच्छी लगती है, वीडियो में आपको क्वेश्चन प्रश्न अच्छे लगते हैं, कंटेंट अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें।